नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। झारखंड में कल से खुलेंगे कक्षा छः, सात और आठ के स्कुल। झारखंड में कक्षा छः से ऊपर के सभी स्कूल 20 सितंबर सोमवार से खुल जाएंगे। इससे पहले कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए स्कूल कॉलेज खोलने की अनुमति दी गई थी। बता दें, राज्य में कोरोना पर लगाम लगते ही संक्रमितों की संख्या में कमी आने के बाद हेमंत सरकार ने कक्षा छः से ऊपर के सभी स्कूलों को खोलने की अनुमति दी है। फिलहाल कक्षा पाँच तक की पढ़ाई ऑनलाइन ही होगी। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने पिछले दिनों आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक की थी। इसमें स्कूल कॉलेज को खोलने संबंधी अनुमति दी थी। झारखंड दर्शन वेबसाइट बंद, ई पास के लिए परेशान रहे श्रद्धालु। झारखंड के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम सहित बासुकीनाथ मंदिर व रजरप्पा मंदिर में दर्शन करने के लिए ई पास बनवाने में लोगों को काफ़ी दिक्कत हो रही है। बता दें, ई पास नहीं बन रहा है। कारण बताया जा रहा है कि शनिवार को दोपहर बाद जबरदस्त थंडरिंग के कारण झारखंड दर्शन वेबसाइट बंद हो गया। वहीं बताया गया कि रांची स्थित डेटा सेंटर पर ही थंडरिंग का असर हुआ है। इस कारण शनिवार शाम साढ़े चार बजे के बाद से वेबसाइट खुल नहीं रहा था। देर रात तक लोग वेबसाइट के खुलने का इंतजार करते रहे, लेकिन नहीं खुला। इस कारण बाबा बैद्यनाथ सहित अन्य मंदिरों में दर्शन के लिए लोगों का ई पास नहीं बन सका। झारखंड में इक्कीस से भारी बारिश। झारखंड में एक बार फिर भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 21 और 22 सितंबर को राज्य में भारी बारिश हो सकती है। वहीं रविवार को रांची समेत कई जिलों में मेघ गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। बता दें, मौसम का मिजाज बदलने वाला है। एक तरफ जहां 21 और 22 सितंबर को भारी बारिश होने वाली है, वहीं आज बारिश के दौरान वज्रपात की भी आशंका जाहिर की गई है। मौसम विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार रविवार को रांची, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, खूंटी, सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम में मेघ गर्जन होंगे। झारखंड में सरेंडर करने के बाद अस्वस्थ नक्सली गंगा की रिम्स में मौत। नक्सली कमांडर ताला दा का दाहिना हाथ माने जाने वाले गंगा प्रसाद राय ने 4 अगस्त को पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। बता दें, उसकी मौत शनिवार की रात रिम्स में इलाज के दौरान हो गई। आत्मसमर्पण के दौरान ही उसकी स्थिति ठीक नहीं थी। सरेंडर करने के सप्ताह भर बाद 13 अगस्त से उसे दुमका के फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराकर इलाज कराया जा रहा था। वहीं शुक्रवार की सुबह हालात खराब होने पर रांची रेफर किया गया।
टाटा मोटर्स के कर्मचारियों को बोनस व स्थायीकरण। आर्थिक मंदी और कोरोना संकट से जूझ रही टाटा मोटर्स के कर्मचारियों को विश्वकर्मा पूजा के दिन बोनस का तोहफा मिला है। बता दें, प्रबंधन और यूनियन के बीच समझौता के मुताबिक कंपनी के दो सौ इक्यासी वाइस सिक्स कर्मचारियों का स्थायीकरण होगा। इसमें टाटा मोटर्स अस्पताल में कार्यरत पाँच नर्स भी शामिल हैं। पहली बार टाटा मोटर्स में विश्वकर्मा पूजा के दिन बोनस समझौता हुआ है। इससे पूर्व दुर्गा पूजा के आसपास बोनस समझौता होता था। बता दें, बोनस की राशि कर्मचारियों के बैंक अकाउंट में इस माह के अंत तक भेज दी जाएगी। पाँच दिन से पानी को तरस रही छः लाख की आबादी। झरिया कोयलांचल को शनिवार को पाँचवें दिन भी पानी नहीं मिला। बता दें, जल आपूर्ति ठप रहने से छः लाख की आबादी त्राहिमाम कर रही है। दरअसल जल संयंत्र केंद्र जामाडोबा से निकलने वाली पाइपलाइन दो जगहों पर फट गई है। जामताड़ा के अधिकारी 30 इंच पाइप व 18 इंच का फटा पाइप ठेका मजदूरों के सहयोग से मरम्मत कराने में जुटे हैं। इधर बूंद बूंद पानी को तरसते लोग दूर दराज के इलाकों में स्थित कुआँ व अन्य जल स्रोतों से पानी भर भर कर ला रहे हैं। बता दें, जामताड़ा के कर्मचारियों के अनुसार जामाडोबा ट्रीटमेंट प्लांट में 12 एमजीडी प्लांट के निकट झरिया जलागार को जाने वाली 30 इंच पाइपलाइन बुधवार की रात में फट गई थी। इससे झरिया वन को पानी की सप्लाई बंद करनी पड़ी। झारखंड में ड्रॉप आउट बच्चों का नहीं हुआ दाखिला। शिक्षा विभाग के निर्देश के बाद भी आउट ऑफ स्कूल या ड्रॉप आउट बच्चों का नामांकन विद्यालय में नहीं हो पा रहा है। बता दें, विभाग ने इस संबंध में सभी जिला के शिक्षा पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिया था। इसको लेकर झारखंड शिक्षा परियोजना की निदेशक किरण कुमारी पासी ने फिर से सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र लिखा है। जिले को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि वर्ष 2020-21 में कराए गए सर्वे के अनुसार राज्य में छः से चौदह आयु वर्ग के छः लाख इक्कीस हज़ार सात सौ तीन व चौदह से अठारह आयु वर्ग के एक लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ चौबीस व तीन से पाँच आयु वर्ग के दो लाख उनहत्तर हज़ार तीन सौ अड़तालीस बच्चे ड्रॉप आउट हैं। छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के नामांकन को लेकर जिला को निर्देश दिए गए थे। Irctc में नौकरी के नाम पर फर्जी नियुक्ति पत्र। बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश समेत कई अन्य राज्यों के बेरोजगार युवाओं को भारतीय रेलवे, खान पान एवं पर्यटन निगम में नौकरी दिलाने का फर्जीवाड़ा चल रहा है। बता दें, वैश्विक महामारी कोरोना के इस दौर में रोजगार का संकट बढ़ने का फायदा उठा रहे हैं। ऐसे तत्व बेरोजगारों को अपना निशाना बनाकर मोटी रकम की उगाही कर रहे हैं। युवाओं को Irctc के अलग अलग ऑफिसों में नियत तिथि को सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन और रिपोर्टिंग करने के लिए बुलाया जा रहा है। युवक ट्रेनिंग और वेरिफिकेशन के नाम पर भटक रहे हैं।
सीएम हेमंत सोरेन से मिले तेजस्वी यादव। सीएम आवास पहुंचकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने औपचारिक मुलाकात की। साथ में राज्य के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी मौजूद रहे। इसके बाद तेजस्वी यादव कार्निवाल हॉल में आयोजित कार्यक्रम में पहुँचे। यहाँ सैकड़ों की संख्या में राजद कार्यकर्ता पहुँचे थे। रिम्स के आईसीयू से फरार हुआ कैदी। झारखंड के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स की सुरक्षा व्यवस्था पर एक बार फिर सवाल खड़ा हुआ है। बता दें, रिम्स में इलाज के लिए भर्ती कैदी रविवार तड़के फरार हो गया। कृष्ण मोहन हत्या के एक मामले में होटवार जेल में बंद था। वहां तबीयत खराब होने पर उसे रिम्स लाया गया था। बता दें, रिम्स के मेडिकल आईसीयू में इसका इलाज चल रहा था। धनबाद में छह सौ सड़सठ यात्री ऑटो को दिया गया क्यूआर कोड। धनबाद शहर के अंदर सोमवार से तय रूटों पर निर्धारित ऑटो चलेंगे। बता दें, रविवार को परिवहन विभाग की ओर से शहर में चलने वाले ऑटो संचालकों को रूट पास और क्यूआर कोड दिया गया। इस दौरान परिवहन विभाग पहुँचे कई ऑटो चालकों ने जमकर हंगामा किया। संचालकों का कहना था कि ऑटो चलने दो या रोजगार दो, जिला प्रशासन की मनमानी नहीं चलेगी। बता दें, शहर में उन्हीं ऑटो को चलने की इजाज़त मिलेगी जिन्हें परिवहन विभाग की ओर से रूट पास दिया जाएगा। गुमला चैम्बर चुनाव। गुमला चैम्बर ऑफ कॉमर्स सत्र 2021-22 के लिए इक्कीस सदस्यीय कार्य समिति के चुनाव को लेकर मतदान रविवार को निर्धारित समय से लगभग सवा घंटा विलंब से शुरू हुआ। मतदान गुमला नगर भवन में किया जा रहा है। बता दें, मतदान प्रक्रिया पूर्वाह्न आठ बजे से आरंभ होनी थी। अनुमंडल पदाधिकारी मतदान केंद्र पर पहुँचे और शांति व सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। उन्होंने चुनाव में पारदर्शिता लाने के लिए सभी नौ सौ अड़तीस मतपत्रों पर अपने हस्ताक्षर किए। वहीं पूर्वाह्न सवा नौ बजे मतदान की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। चतरा से डोडा के साथ पाँच तस्कर गिरफ्तार। झारखंड के चतरा जिला से मादक पदार्थ डोडा की उत्तराखंड ले जाई जा रही खेप पर पुलिस ने पकड़ लिया है। बता दें, डोडा लदा मिनी ट्रक को भी जब्त कर लिया गया है। मौके पर से तस्करी में प्रयुक्त होने वाली बाइक भी मिली है। पुलिस ने पाँच अंतर्राज्यीय तस्करों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्करों में से दो उत्तराखंड के रहने वाले हैं। इनमें हरिद्वार जिले के गंगनगर थाना क्षेत्र के रामपुर निवासी इरफान का तीस वर्षीय पुत्र जावेद और फैजल का अठारह वर्षीय पुत्र अताउर हरमा का नाम शामिल है।
जेपीएससी एग्जाम झारखंड लोक सेवा आयोग रांची द्वारा आयोजित झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक परीक्षा 10 बजे से शुरू हो गई। बता दें, परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में प्रवेश कर गए हैं। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र पर डेढ़ घंटा पहले ही पहुंचना शुरू कर दिए थे। प्रवेश करने के पहले परीक्षार्थियों की थर्मल स्कैनिंग से बॉडी टेम्परेचर मापा गया। जिनके पास मास्क नहीं था उन्हें मास्क उपलब्ध कराया गया। वहीं प्रथम पाली में परीक्षा 10 बजे पूर्वाह्न से 12 बजे मध्याह्न एवं द्वितीय पाली में अपराह्न दो बजे से अपराह्न चार बजे तक एक सौ अट्ठासी विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। पुराने बिहार को विकसित करना सपना, तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव और हेमंत सोरेन की औपचारिक मुलाकात के दौरान झारखंड के श्रम मंत्री एवं आरजेडी के एकमात्र विधायक सत्यानंद भोक्ता मौजूद रहे। बता दें, इसके पहले तेजस्वी ने कहा कि वे अविभाजित पुराने बिहार को विकसित करने का सपना लेकर झारखंड आए हैं। इस पुराने बिहार के विकास में ही झारखंड का विकास निहित है। तेजस्वी ने झारखंड को संघर्षों की जमीन बताते हुए कहा कि यहाँ के खनिज संसाधनों से देश आगे बढ़ता है, लेकिन बदले में केंद्र सरकार झारखंड को कुछ खास नहीं देती। तेजस्वी ने कहा कि जब तक पुराने बिहार, बिहार व झारखंड के साथ उड़ीसा आगे नहीं बढ़ेगा, तब तक देश आगे नहीं बढ़ेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.